Hello friends, welcome to my channel. आज मैं Homemade masala बनाने जा रही हूँ। आप देख सकते हैं इन सारे मसालों को मैंने अच्छी तरह से धो के सुखा लिया था। तो अब देखिए, मैंने लिया एक कटोरी धनिया, लाल मिर्च, तेज़पत्ता, Saunf, जीरा, अजवाइन और Methi. एक कटोरी धनिया के साथ मैंने एक कटोरी लाल मिर्च लिया है, 10 से 15 पत्ते तेज़पत्ता, आधा कटोरी Saunf, एक कटोरी जीरा और अजवाइन और Methi मैंने कम लिया है। सोच रहे होंगे कि मैंने अजवाइन और Methi कम क्यों लिया। अजवाइन और Methi ज़्यादा डालने से मसाले में तीखापन आ जाता है, इसलिए अजवाइन और Methi मैंने कम लिया है। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं अच्छी तरीके से सारा Quantity आप लोगों को बता दूंगी। और ये देखिए, मैंने कढ़ाई गैस पे रख दिया था, कढ़ाई गर्म हो चुकी है। तो अब मैं धनिया डाल के भून रही हूँ। धनिया हमें तीन, दो से तीन मिनट भूनना है। कढ़ाई आपकी गर्म रहनी चाहिए, पर फ्लेम जो है गैस का वो मीडियम से कम रहना चाहिए, मतलब लो मीडियम रहना चाहिए। उसके बाद आप इस तरीके से धनिया को निकाल के दबा के देख सकते हैं। एक तो वो चूर हो जाएगा और दूसरी बात धनिया से सुगंध आने लगेगी, तब आपको पता चल जाएगा कि धनिया जो है हमारा अच्छी तरीके से भुन चुका है। तो अब मैं इसे दूसरे बर्तन में पलट दूंगी। और अब मैं Methi और अजवाइन दोनों एक साथ भुनूंगी। ये देखिए, मैंने डाल दिया है। Methi और अजवाइन को हमें एक से डेढ़ मिनट ही भुनना है, ज़्यादा नहीं भुनना है, वो भी सेम ही फ्लेम पे, ना फ्लेम तेज़ करना है ना कम करना है। ये देखिए भुन चुका है, तो ये भी मैंने पलट दिया। और अब मैं भुनूंगी जीरा। जीरा मोस्ट प्रॉब्ली हम लोग सारे अपने घर में भूनते हैं, तो हमें पता है कि जीरा भुनने के बाद क्या सुगंध आता है और उसका क्या कलर आता है। तो अब मैं जीरा भुनूंगी। जीरा को हमें दो से तीन मिनट तक भुनना है अच्छे से। ये देखिए जीरा भुन चुका है, तो अब मैं फिर इसे बर्तन में पलट दूंगी। और अब हमें Saunf भुनना है। Saunf भुनने के टाइम आप एक बात ध्यान में रखना, Saunf हमें ज़्यादा नहीं भुनना है, एक मिनट ही भुनना है, क्योंकि Saunf बहुत जल्दी भुन जाता है। तो इसे भी मैंने बर्तन में पलट दिया। अब लाल मिर्च, लाल मिर्च अच्छे से भुनना है हमें। ये देखिए नहीं टूट रहा है, क्रश हो जाना चाहिए, अच्छी तरीके से चूर हो जाना चाहिए, तो पता चल जाएगा कि मिर्च जो है वो भून चुका है। तो ये देखिए हमारी मिर्च भून चुकी है। तो अब मैं इसे बर्तन में पलट पलट दूंगी। और ये देखिए जो लाल मिर्च का रंग है कितना अच्छा लग रहा है, इससे भी आपको पता चल जाएगा कि लाल मिर्च, खड़ी लाल मिर्च भून चुकी है। और सबसे लास्ट में मैं भूनूंगी तेज़पत्ता।
तो तेज़पत्ता भी भुनेगा, उसका कलर चेंज होगा, रंग चेंज होगा, तो आपको पता चल जाएगा कि तेज़पत्ता भून चुका है। जलाना नहीं है, तेज़पत्ता बहुत जल्दी जल भी जाता है। ये देखिए, मैंने बस इतना भुना और तेज़पत्ता रेडी। तेज़पत्ता एक मिनट ही भुनना है हमें। अब इन सारे मसालों को मैं जार में डाल के अब इसका पाउडर बनाऊंगी। ये देखिए, मैं सारे मसाले को जार में डाल दिया है मैंने और अब मैं इसका पाउडर बना लेती हूँ। और ये हमारा masala powder तैयार हो चुका है। ये देखिए, तो अभी भी इसमें कुछ मिलाना बाकी है। तो अब मैं मिलाऊंगी इसमें आधा चम्मच के करीब हल्दी। आपके quantity के ऊपर, मसाले के quantity के, के ऊपर डिपेंड करता है आपको कितनी हल्दी मिलानी है, नहीं मिलानी है। हल्दी मिलाने से मसाले का जो टेक्सचर है, जो कलर है, वो निखर के आता है। तो इसलिए अब मैं सारे मसाले को अच्छी तरह से मिला रही हूँ ताकि एक दूसरे में सारा मसाला मिल जाए और मसाला ठंडा भी हो जाए, ताकि हम उसे एयर टाइट कंटेनर में रख पाएँ।
Thank you for watching. Do like, comment, share and subscribe. Thanks.